हाँ तो दोस्तों, एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Tricky Man पर। तो गाइज़ आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को microsoft के एक बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दी गई है, उसके बारे में बताने वाला हूँ। Microsoft Engage प्रोग्राम जो कि एक free mentorship plus internship programme होता है। इस प्रोग्राम में आप लोगों को microsoft के एम्प्लॉयज़ से Free Mentorship प्रोवाइड की जाती है, जिससे आप लोग नई नई स्किल्स सीख सकते हो, नई नई लर्निंग्स ले सकते हो। उसके बाद प्रोग्राम कंप्लीट होने पर डायरेक्ट microsoft में आप लोगों को internship करने का भी मौका मिलता है। एक बहुत ही एक्सक्लूसिव ये प्रोग्राम्स होता है जो कि पहले आईआईटी, एनआईटी, बिट्स पिलानी जैसे कॉलेजेस के लिए ये प्रोग्राम होता था। टीयर वन, टीयर टू के कॉलेज स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते थे। बट इस बार 2022 में अगर आप टीयर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट्स भी हो तो भी आप लोग इस ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन ओपन है। पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, बट बहुत ही लिमिटेड टाइम है, तो जल्दी से वीडियो देखकर आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी एक लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस चीज़ का फायदा उठा सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और बेहतरीन अपडेट के बारे में आप लोगों को बताना चाहूंगा। I know आप में से कई लोग डेवलपर बनना चाहते हैं एंड कंट्री की बेस्ट कंपनी में प्लेस भी होना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों को एक ऐसे ही ऑनलाइन प्रोग्राम के बारे में बताना चाहूंगा जो कि सिक्स मंथ्स का फुल स्टैक डेवलपर प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम को कंप्लीट करने के बाद आप लोगों को गारंटीड प्लेसमेंट भी दिलवाई जाती है। ये जो प्रोग्राम है वो न्यूटन स्कूल की तरफ से करवाया जा रहा है, जहां पे सिक्स मंथ्स की online full stack developer training आपको मिलती है, प्लस आप लोगों को गारंटीड प्लेसमेंट मिलती है, जॉब प्लेसमेंट पाँच लाख या फिर उससे ज़्यादा की आपकी जॉब दिलवाई जाती है। इन टोटल सात सौ से ज़्यादा कंपनीज हायर करती हैं डेवलपर्स को न्यूटन स्कूल से। न्यूटन स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं ऑलरेडी अच्छी कंपनीज जैसे कि फ्लिपकार्ट, नाइका, अनअकैडमी जैसी कंपनीज में प्लेस्ड हैं। एंड बेस्ट बात इस प्रोग्राम की गाइज ये है कि यहाँ पे न्यूटन स्कूल को अपने कोर्स पे और मॉड्यूल पे इतना कॉन्फिडेंस है कि आप लोगों से तब तक कोई फीस नहीं लेते जब तक आप लोग खुद के पैसे, खुद की सैलरी ना अर्न करने लग जाओ, यानी कि आप जॉब ना लग जाओ। लिटरली आप लोग को एक भी रुपया पे नहीं करना न्यूटन स्कूल को जब तक आप लोग जॉब ना लग जाओ। एंड गाइज ये कोई मैजिक नहीं है, न्यूटन स्कूल आप लोगों को सिक्स मंथ्स की कड़ी ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं personal mentoring and live sessions के थ्रू। इनके इंस्ट्रक्टर और जो मेंटर्स हैं खुद सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर्स हैं टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में, जैसे गूगल, microsoft, अमेजोन जैसी कंपनीज में। तो आप लोगों को यहाँ पे इनके कोर्स में साइंटिफिकली डिजाइन कोर्स है जहाँ पे सब कुछ मिल जाता है, जैसे industry relevant projects, assignment, quizzes, mock interviews, जिसमें आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स को भी इंप्रूव किया जाता है। एंड गाइज अगर आप लोग सिक्स मंथ्स में मिनिमम पाँच लाख या फिर उससे की ज़्यादा की जॉब चाहते हो तो आज ही आप लोग रजिस्टर कर सकते हो। इनका जो नेक्स्ट बैच है वो ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, जीमेल आईडी के थ्रू आप लोग रजिस्टर कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग को एक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। उसके बाद आप लोग का एक ऑनलाइन टेस्ट होता है, एप्टीट्यूड बेस्ड टेस्ट होता है, ईजीएस्ट टेस्ट हो सकता है ये। यहाँ पे आप लोग को कोई ज़्यादा स्किल्स भी नहीं चाहिए। अगर आपका कोडिंग में बैकग्राउंड नहीं भी रहा है तो भी आप लोग ये टेस्ट दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इस चीज़ में। अगर आप लोगों ने मैनेजमेंट टाइप कोई डिग्री किया वो बच्चे भी ये कोर्स कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद आप लोगों को 15 लाइव क्लासेस भी मिलती हैं न्यूटन स्कूल से फ्री ऑफ कॉस्ट, जिससे आप जान सकते हो ये कोर्स आपके लिए है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे pay after placement agreement sign होता है, जिसमें आप लोग की जब जॉब लग जाती है तब आप लोग को कुछ अमाउंट पे करना होता है इस कंपनी को। वो सारी डिटेल आप लोग इनकी वेबसाइट पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। अब बात करते हैं अगर आप लोग microsoft में internship प्लस Free Mentorship चाहते हो तो माइक्रोसॉफ्ट एंगेज प्रोग्राम के लिए आपको कैसे रजिस्टर करना होगा, क्या क्या फायदे आप लोगों को इस प्रोग्राम में मिलने वाले हैं, उसका लिंक भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप लोग microsoft के ऑफिशियल पेज पे जा, जा सकते हो। Engage 2022 के नाम से ये प्रोग्राम है, ये एक ऑनलाइन प्रोग्राम है आप लोगों के लिए। यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है। उसके बाद यहाँ पे ये इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए प्रोग्राम है। इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के अगर आप स्टूडेंट हो 2024 में पास आउट होने वाले हो, यानी इस टाइम पे सेकंड ईयर में आप लोग पढ़ रहे हो, या फिर आप लोग इस टाइम पे आ, कोई दूसरी डिग्री कर रहे हो, मास्टर डिग्री कर रहे हो, 2024 में आप ग्रेजुएट होते हो तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो इस प्रोग्राम के लिए। ये जो प्रोग्राम है इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें Mentorship प्रोवाइड की जाती है, कोडिंग चैलेंजेस होते हैं, वर्कशॉप्स होती हैं, नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज होती हैं स्टूडेंट्स के लिए। यहाँ पे इस प्रोग्राम में मल्टीपल चीज़ें आप लोगों को सीखने का मौका मिलता है। इस प्रोग्राम के कंप्लीट होने के बाद microsoft में internship करने का भी आपको मौका मिलता है। प्रॉपर एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे स्टूडेंट्स जो भी ग्रेजुएट होने वाले हैं 2024 में, इस टाइम पे full time full time engineering program में आप इनरोल्ड हो, बैचलर, मास्टर या फिर इंटीग्रेटेड ड्यूअल डिग्री या फिर रिलेटेड डिग्री में, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सिक्स सी जी पी आप लोगों की होनी चाहिए, अगर ये सिक्स सी जी पी है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो इस प्रोग्राम के लिए। उसके बाद यहाँ पे तीन चैलेंजेस हैं जिन पे आप लोग को इन फ्यूचर अगर आपका इस प्रोग्राम में सिलेक्शन होता है तो काम करना का मौका मिल सकता है। जैसे फेस रिकॉग्नाइजेशन फीचर है, फेस रिकॉग्नाइजेशन प्रोडक्ट है, डाटा एनालिसिस का यहाँ पे प्रोजेक्ट है, उसके अलावा एल्गोरिथम्स का प्रोजेक्ट है। इन तीनों प्रोजेक्ट्स में आप लोगों को काम करने का मौका मिल सकता है। शेड्यूल आप देख सकते हो, रजिस्ट्रेशन जो वो 11 अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है। आज बेसिकली 13 अप्रैल है, शाम को 5 बजे हैं जब मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। बट एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता दूं, इसकी रजिस्ट्रेशन कभी भी ओवर हो सकती है, तो जितनी जल्दी आप लोग अप्लाई करोगे उतना ज़्यादा फायदा है। अभी तो थर्टीन अप्रैल आपको दो घंटे में ये वीडियो मिल जाएगी, तो रजिस्ट्रेशन क्लोज नहीं होगी। अगर इसीलिए मैं कहता हूँ आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करके रखा करो। आप लोग तीन मई से लेके आप लोग के फ्री वर्कशॉप्स आप लोग को एक्सेस मिलने लग जाएगा, जिनसे आप लोग लर्निंग करना स्टार्ट कर दोगे। उसके बाद यहाँ पे फंक्शनल प्रोटोटाइप पे आप काम करना स्टार्ट कर सकते हो। और 29 मई को आप लोग को एक वीडियो डेमो और गिटहब रिपोजिटरी सबमिट करनी होती है। ये सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पे समझा दी जाएंगी। यहाँ पे वीडियो लेक्चर्स आप लोगों को दिए गए हैं, इनसे आप लोग आइडिया लगा सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग डेट्स की बात करें, इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो आप देख सकते हो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स में रजिस्ट्रेशन ओपन हो रखी है। यहाँ पे डाउनलोड एप्लीकेशन प्रोसेस गाइड आप देख सकते हो, यहाँ पे सारी डिटेल कैसे आपको अप्लाई करना है यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद ऑनलाइन टेस्ट की जो बैच वन है उसका ऑनलाइन टेस्ट होगा आप लोगों का ट्वेंटी अप्रैल को। बैच टू का ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पे ट्वेंटी थ्री अप्रैल को होगा। उसके बाद कुछ वेबिनार्स हैं, कुछ एक्सेस सेशंस हैं। पहले आप लोग का ये ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है, उसी के बेसिस पे आप लोगों का यहाँ पे इस प्रोग्राम के लिए सिलेक्शन होगा। अगर आप लोग अप्लाई करने की सोच रहे हो इस प्रोग्राम में तो आप लोग अप्लाई कैसे कर सकते हो ये मैं बता देता हूँ। रजिस्टर का बटन है, इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग microsoft के ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाओगे। Engage 2022 engineering internship opportunity, ये आप लोग को यहीं पे आके अप्लाई करना होगा। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वगैरह भी देख सकते हो, इस प्रोग्राम में आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहने वाली हैं। आप लोग डायरेक्ट प्रोजेक्ट प्लानिंग पे काम करोगे, वेब डेवलपमेंट के पे काम करोगे, डिजाइनिंग की टीम के साथ भी काम करना पड़ सकता है, इंप्लीमेंटेशन टीम के साथ भी आप लोग को काम करना पड़ सकता है। तो यहाँ पे अप्लाई नाउ का बटन है, इस पे अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करके आप लोग इस internship के लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। कुछ बेसिक सा एप्लीकेशन फॉर्म है, आप लोग को ये थोड़ा ध्यान से फिल करना है। जैसे आप लोग को अपना रिज्यूमे अपलोड कर देना है, उसके बाद आपको अपनी कुछ बेसिक पर्सनल डिटेल ऐड कर देनी है। आप लोगों को कभी एक्सपीरियंस रहा है किसी भी कंपनी के साथ internship या फिर कॉलेज में आपने कोई प्रोजेक्ट्स वगैरह किए हैं, वो सारी डिटेल आप लोगों को ऐड कर देनी है। तो इस तरीके से आप लोग को इस internship के लिए अप्लाई करना है। बाकी अगर आप लोग 2024 में पास आउट नहीं होने वाले हो, मान लो 2022 में पास आउट होने वाले हो या फिर पास आउट हो चुके हो, तो microsoft की तरफ से आप लोगों के लिए एक और internship निकाली गई है, specially UX designer internship opportunity. ये वाली internship भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। यूएक्स डिजाइनर अगर आप लोग इन फ्यूचर बनना चाहते हो तो ये भी इंजीनियरिंग फील्ड की ही internship है। इसके लिए एलिजिबिलिटी की बात करें, बी बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, एमटेक और MS degree in computer science और रिलेटेड फील्ड वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी सिक्स सीजीपीए या फिर उससे ज़्यादा की यहाँ पे सीजीपीए आपकी रही है तो आप लोग इस वाली internship के लिए ज़रूर अप्लाई कर दीजिएगा। अगर आप ग्रेजुएट्स हैं या फिर पास आउट हैं तो आप लोग ये वाली internship ले सकते हो डायरेक्ट microsoft में यूएक्स डिजाइनर की। इसके लिए भी आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.